JCB 3DX 74HP यानि कि 74HP का JCB इंजर जो कि BS4 में आता है दोस्तों उसका रीडिंग कैसे बढ़ाएं अभी का सबसे ज़ारदा सर्च किये जाने वाला टोपिक है YouTube पे अगर आप जाएंगे तो सबसे ज़ारदा इसी टोपिक के उपर सर्च करते हैं लोग कि JCB 3DX 74HP का रीडिंग कैसे बढ़ाएं कैसे बढ़ाएं कैसे बढ़ाएं क्योंकि अभी तक किसी ने इसके बारे में अच्छी तरीके से फुल डिटेल के साथ किसी ने बताया नहीं है दोस्तो इसका कारण भी है कारण यह है दोस्तो कि अभी जो 74 HP का यारी के 74 होर स्पावर का जो मसीन निकल रहे है नए नए उसमें काफ़ी चेंजिंग कर दिया है कमपनी वाले के दुआरा काफ़ी उसमें चेंजिंग किया है है पार्टों को चेंजिंग किया है मॉलिफिकरस्टो सब्सक्राइब कर दिया है नया-नया पृष Right技 और सबसे बड़ा जो प्रोबलम है दोस्तो broken system कर दिया है जिससे काफी ऑपरेटरों को उसमें करना करना पड़ता है और लोग डरते हैं उससे छेड़शाड करने से कहीं हम उससे छेड़शाड कर दे तो कुछ प्रोब्लम ना जाए काफी लोगों का कमेंट है काफी लोगों का सवाल आ रहा था कि भाई इसके उपर एक वीडियो बना के बताईए कि हम रीडिंग कैसे बढ़ा है आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा वहां से आप देख सकते हैं लेकिन जो आपका प्रोब्लम है उसके बारे माज हम बात करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और 74HP का रीडिंग बढ़ाने के लिए मैंने भी एजेंसी वाले को कोल किया एक इंजिनियर से मेरी बात हुई जो काफी एक्सप्रियंस है जैसीवी के बारे में और वह यही इसी से रिलेटर ही काम करते हैं वह कंपनी में तो हमने उससे बात किया और पूछा भाई कि 74HP जो नए-णए मसीन अभी 4-5 साल अर्चाड करने का कोशिस ना करे उन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया कि JCB का रीडिंग ना बढ़ने तो ही अच्छा है इसका कारांग हमने पूछा तो उन्होंने बताया कि अगर आप JCB का रीडिंग बढ़ाते हैं तो पहले हमने बता दिया भाई आप लोग को कि इसमें काफी सेंसर सिस्टम और एलप्रोनिक सिस्टम कर दिया जिससे आप कहीं भी कुछ छेड़ते हैं तो सबसे पहले एजेंसी वाले को और जो जैसी भी का ओनर होता है उनके पास आपका उसका नोटिफिकेशन जाता है कि ऑपरेटर मसीन के साथ कोई वाईरेंटी नहीं रहेगा कमपणी द्वारा डारेट हाथ उठा देगा कि इसका कोई वाईरेंटी नहीं रहा है या तो भी सर्विसिंग के लिए जो लोग भेजते हैं तो वह नहीं भेजेंगे अब इसमें आप सवाल करेंगे कि एसा क्यों होता है चलिए दोस्तों को हमें इसकी बारे में सही जानकारी बताते हैं कि क्यूं ऐसे नहीं बढ़ाने देता है दोस्तों होता है क्या, आपको मालूम है कि JCD का engine जब 500 गंट जब काम करता है तो इसका 이름 है हर 500 गंट में इंजनाएल चेंज कर दिया जाता है लेकिन अगर बीना इंजन चले 500 गंटा आप कर देते हैं यारी, 200 गंटा आप nos audience चला है काम किया है और अगर 300 गंटा या 560 वैसा ही रीडिंग बढ़ा देते हैं तो वहां तो आपको जिसे छेट छाड़ करते आपका मालूम पर जाता है कि यह छेड़ छाड़ किया है इसमें ना काम चला है बीना काम चले ही रीडिंग बढ़ाया गया है तो वो लोग क्या है डारेट बता देंगे कि आपको जो सर्विसिंग का टाइम है वो आगे पीशे कर दिया गया है तो इससे हम लोग कुछ नहीं कर सकते ह इसलिए हम आपको यही बताना चाहते हैं दोस्तों कि आप लोग हो सके तो आभी छेट-छाड ना करें इसके बारे में फिर हम जैसे हमको ज्यादा ज्यादा जानकारी मिलेगी हम आप सबको बताएंगे तब तक के लिए वस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो कि कैसा लगा कमेंट जरू कर देना